हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज मैं आप सबके सामने लेकर आ गई हूँ digilocker के बारे में, जिसके बारे में आप लोगों ने सुना ज़रूर होगा और यदि नहीं भी जानते हो तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और यदि वीडियो आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। digilocker ने हाल ही में 10 करोड़ यूजर्स का आंकड़ा पार कर लिया है। यह लॉकर एक डिजिटल लॉकर है और इस लॉकर में आप शैक्षणिक दस्तावेज यानी एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स जितने भी है वो सारे अपने आइडेंटिटी और एड्रेस का जो प्रमाण पत्र होता है उसको आप इसमें सेव कर सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर कभी भी कहीं भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि डिजी digilocker जो है आखिर है क्या। digilocker जो है एक डिजिटल लॉकर है और digital locker scheme PM Narendra Modi के digital_indian प्रोग्राम का महत्वपूर्ण हिस्सा है। ओके, यह इंटरनेट आधारित इस सेवा के जरिए आप जन्म प्रमाण पत्र हो गया, पासपोर्ट हो गया या फिर एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स हो गया जैसे आधार कार्ड, मार्कशीट वगैरह और पैन कार्ड जैसे बहुत ही इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट जो भी हैं आपके, उसे आप ऑनलाइन सेव कर सकते हैं। इसके लिए आपके पास आधार कार्ड होना ज़रूरी है। आधार कार्ड होने पर ही आप digilocker का इस्तेमाल कर पाएंगे। आधार नंबर के इस्तेमाल से आप अपना डिजिटल लॉकर आराम से खोल सकते हो। digilocker पोर्टल की मदद से ई दस्तावेजों का आदान प्रदान पंजीकृत कोष के माध्यम से किया जाएगा, जिससे ऑनलाइन दस्तावेजों की प्रामाणिकता सुनिश्चित होगी। दस्तावेज को स्कैन कर digilocker पोर्टल पर अपलोड कर देना है। डिजिटल ई साइन सेवा का उपयोग कर उन पर हस्ताक्षर भी आप उसमें कर सकते हैं। इन डिजिटल हस्ताक्षर वाले दस्तावेजों को सरकारी संगठनों या किसी भी अन्य इंस्टीट्यूट के साथ साझा यानी कि शेयर आप कर सकते हो। अब जान लेते हैं कि digilocker में आप अकाउंट कैसे खोलें। तो डिजिटल लॉकर स्कीम का प्रयोग करने वाले आवेदक को आधार कार्ड से लिंक 10 एमबी का एक व्यक्तिगत स्टोरेज स्पेस मिलता है। मतलब कि आप डिजिटल लॉकर में आपको 10 एमबी तक का डॉक्यूमेंट्स आप उसमें सेव कर सकते हो, जहां वे सुरक्षित रूप से ई दस्तावेज एवं यूनिफॉर्म रिसोर्स आइडेंटिफायर URI link को रख सकते हैं। digilocker में अकाउंट बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, तो सबसे पहले अकाउंट बनाने के लिए digilocker dot gov dot in पर आपको क्लिक करना है या फिर ये वेबसाइट आपको खोलना है।
इसके बाद साइट के दाईं ओर साइन अप पर क्लिक करें। अब आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा, जहां अपना आधार से लिंक किया हुआ मोबाइल नंबर आप उसमें दर्ज करें। digilocker आपके द्वारा दर्ज मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजेगा, जिसे दर्ज करना है। यूज़र नेम और पासवर्ड सेट करें। इस तरह से अब आप digilocker का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप digilocker पर अपने यूज़र नेम और पासवर्ड के अलावा सोशल मीडिया जैसे फेसबुक, ट्विटर और जीमेल के अकाउंट से भी साइन इन कर सकते हैं। अब जान लेते हैं कि अकाउंट में होगा क्या। तो अकाउंट में होंगे दो सेक्शन। digilocker में साइन इन करने के बाद आपका पर्सनल अकाउंट आपके सामने होगा। इसमें दो सेक्शन होंगे। पहले में अलग-अलग एजेंसियों द्वारा आपको जारी सर्टिफिकेट, उनके यूआरएल जारी करने की तिथि और शेयर करने का विकल्प होगा। और दूसरे सेक्शन में आपके द्वारा अपलोड सर्टिफिकेट, उनका संक्षिप्त विवरण और शेयर व साइन इन का विकल्प होगा, ऑप्शंस होगा। ज़रूरी दस्तावेज अपलोड करने के लिए पहले उचित विकल्प चुनें, जैसे अगर सर्टिफिकेट अपलोड करना चाहते हो तो माय सर्टिफिकेट पर क्लिक करें। अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर सर्टिफिकेट चुनें, उसके बारे में मांगी गई जानकारी भरें और ऐसे ही एक एक कर आप अपने सारे दस्तावेज digilocker में अपलोड कर सकते हैं। तो ये था digilocker के बारे में जानकारी। उसे digilocker है क्या, उसे कैसे ओपन करते हैं या फिर कैसे अकाउंट होते हैं, उसमें क्या-क्या होते हैं, इसके बारे में। digilocker से अब हमें क्या-क्या फ़ायदे होंगे। तो digilocker वह सुविधा है जिसके तहत हम अपने सारे डॉक्यूमेंट्स की सॉफ्ट कॉपी को हम ऑनलाइन एक वेबसाइट या मोबाइल एप्लीकेशन पर सेव कर सकते हैं। अब से भारत सरकार ने सॉफ्ट कॉपी को, को भी उतनी मान्यता दे ही दे दी है जितनी कि एक हार्ड कॉपी को मिलती है। अब आपका पहचान पत्र आपके फ़ोन में सेव हो या आपके पर्स में पड़ा हो, दोनों ही बराबर बात है। digilocker से और एक फ़ायदा यह हो जाएगा कि इससे हमें कागज़ों से आज़ादी मिल जाएगी। इतने सारे जो पेड़ कटते हैं कागज़ बनाने के लिए, वो कम हो जाएगा। वक्त बेवक्त बेवक्त और बेमौसम कागज़ों को संभाल कर रखने के झंझट से हमें आज़ादी मिल जाएगी। इस पर नियम के तहत वाहन चलाते समय चालक को लाइसेंस, इंश्योरेंस आदि कागज़ों की हार्ड कॉपी रखने के बजाय जांच के दौरान सॉफ्ट कॉपी दिखा सकते हैं।
इसके लिए जांच पड़ताल के लिए अधिकारियों के पास ऑनलाइन चेकिंग डिवाइस होगा, जिसकी मदद से वो आपके digilocker में मौजूद महत्वपूर्ण कागजों को देख सकते हैं। अगला फ़ायदा ये होगा कि digital सेवा digital_india का एक हिस्सा है। इसमें जन्म और शैक्षणिक प्रमाण पत्र के साथ अन्य महत्वपूर्ण कागजों को ऑनलाइन सुरक्षित रखा जा सकता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि digilocker अकाउंट खोलने के लिए आपके पास सिर्फ आधार कार्ड नंबर होना चाहिए। इसकी मदद से आप बिना दस्तावेजों के साथ सुगमता से कहीं भी यात्रा कर सकते हैं। तो ये थी digilocker से जुड़ी जानकारियाँ। अगर इसके बारे में आपको कुछ भी पूछना हो या फिर कुछ भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हो। तो आज का वीडियो यहीं तक हम समाप्त करते हैं। और यदि वीडियो आपको पसंद आया हो और यदि आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।